क्योंकि मैं मानता हूं कि चिन्मयानंद जी की सबसे बड़ी जो सेवा थी वो ये थी कि गुलामी कालखंड के कारण देश का एक एलिट क्लास हमारी महान संस्कृति और परंपराओं के प्रति न सिर्फ उदासीन था, पर उससे जुड़ना अपने आप को हीन मानता था। उस विपरीत काल में अंग्रेजी भाषा को माध्यम बनाते हुए, स्वयं के जीवन को एक टीचर के रूप में प्रस्तुत करते हुए, त्याग और तपस्या की ऊंचाइयों को प्राप्त करते हुए जीवन पर्यंत खास करके इंग्लिश स्पीकिंग एलिट क्लास को भारत की महान संस्कृति और विरासत के साथ जोड़ने का एक भगीरथ काम किया था। और इस शताब्दी वर्ष में हमारी नई पीढ़ी, उनके साथ हम स्वामी जी के संदेश को कैसे पहुंचाएं। मैं हमेशा मानता हूं कि स्वामी जी जब गीता की बात करते थे तो ज्ञान मार्गी थे, और जब स्कूल और अस्पताल चलाते थे तो कर्म मार्गी थे। ज्ञान मार्ग और कर्म मार्ग दोनों को उन्होंने एक प्रकार से गीता को लेटर एंड स्पिरिट में जीने का प्रयास किया था। और उस अर्थ में मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में ज्ञान मार्ग का महत्व तो है ही है, क्योंकि विश्व के अंदर हमें हमारी उस बात को पहुंचाना अनिवार्य है। और कर्म मार्ग इसलिए जरूरी है कि हम जहां हैं वहां रह नहीं सकते, हमें आगे बढ़ना है, काफी ऊपर उठना है। और इसलिए ज्ञान मार्ग और कर्म मार्ग दोनों को लेकर के चलना हमारे लिए अनिवार्य है। और ये शताब्दी वर्ष हमें वो प्रेरणा दे सकता है। मुझे व्यक्तिगत सौभाग्य मिला है पूज्य स्वामी जी के पास पहुंचने का, रहने का। मैं लास्ट उन्हें मिला था बड़ौदा में, और मैं गया था उन्हें अमेरिका में स्वामी विवेकानंद जी के प्रवचन की शताब्दी के समारोह के निमंत्रण के लिए। उन्होंने मुझे वादा किया था कि मैं जरूर आऊंगा, लेकिन वो समारोह के तीन दिन पहले ही स्वामी जी ने अपना देह छोड़ दिया। मैं स्वयं उस समारोह में मौजूद था, लेकिन हम सब स्वामी जी की कमी महसूस करते थे।
वैसे उनकी जीवन यात्रा बड़ी गजब की है। कहाँ दक्षिण में जन्म, कहाँ लखनऊ यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के लिए जाना, और आज़ादी के आंदोलन में उन्होंने पंजाब की धरती को पसंद किया था। मुझे कभी स्वामी जी को पूछने का मौका नहीं मिला, लेकिन मुझे जरूर ये लगता था, क्योंकि वो भूगर्भ आंदोलन चलाते थे और अगर केरल तमिलनाडु में रह करके चलाते हुए पकड़े जाते, क्योंकि उनकी ऊंचाई इतनी थी कि वो अलग दिखाई देते थे। लेकिन पंजाब में वो मिलजुल जाते थे और इसलिए उन्होंने भूगर्भ रहने के लिए पंजाब को पसंद किया था, क्योंकि सभी ऊंचे लोग थे तो उनकी ऊंचाई भी उसमें, वरना स्वामी जी की ऊंचाई दक्षिण के हिसाब से तो काफी ऊंचे थे। और मैं समझता हूं कि उन्होंने जिस प्रकार से इस काम को किया, मैं हमेशा याद करता हूं उनको। बाद में पता नहीं क्या होता था आश्रम में, लेकिन वो श्रीखंड खाने के बड़े शौकीन थे। उनकी दीर्घदृष्टि देखिए, उन्होंने 1963 में एक आर्टिकल लिखा था, जिस आर्टिकल में हिंदू समाज की दुर्दशा के प्रति अपनी पीड़ा व्यक्त की थी, बड़ी व्यथा व्यक्त की थी। ये समाज ऐसा रहेगा तो कहाँ जाएगा, ये उनकी पीड़ा थी। और उस पीड़ा में से एक विचार को जन्म मिला। फिर दादा साहब आपटे उनके पास गए, विचार विमर्श हुआ और उसमें से 1964 में विश्व हिंदू परिषद का जन्म हुआ और वे प्रथम संस्थापक अध्यक्ष के रूप में उसका मार्गदर्शन करते रहे। और दो मूल बातें जो विश्व हिंदू परिषद ने उठाई उस समय, मैं समझता हूं आज भी उसका महात्म्य है। और स्वामी जी ने संदेश दिया, हिंदू सर्वे सहोदराः। हमारे यहां ऊंच नीच, जात पात, छूत अछूत, ये विकृति इतनी समाज में फैल चुकी थी, तो वहीं से मंत्र आया। और जब आध्यात्मिक महानुभावों से आता है तो हमारा देश तुरंत स्वीकार करता है। और तब आया हिंदू सर्वे सहोदराः। और दूसरी बात आई कि हिंदू समाज की जो ये पतित है, डिकना है, फलाना, इस प्रकार की सोच, और तब जाकर के मंत्र आया, न हिंदू पतितो भवेत्।
मैं समझता हूं ये दो मंत्र अगर उसी स्पिरिट में हम आज भी आगे ले जाते तो हमारे यहाँ जो बुराई आई है, समाज के अंदर जो कठिनाई आई है, उससे मुक्ति मिलती है। पुणे में जब पहला उनका ज्ञान यज्ञ था तो लोगों के लिए आश्चर्य था कि समाज के उस वर्ग के लोगों को उन्होंने ला करके बिठाया था उस यज्ञ में, ताकि और समाज स्वीकार नहीं करता था वो 1953 के कालखंड में। लेकिन तब स्वामी जी ने यह साहस दिखाया था कि समाज का पिछड़ा हुआ व्यक्ति होगा, दलित होगा, पीड़ित होगा, शोषित होगा, उसको भी इस महान ज्ञान की धारा के साथ जुड़ने का हक है। ये चीजें असामान्य है। आज भले सरल लगती होगी, लेकिन उस समय वो बहुत असामान्य थी, क्योंकि परंपरावादी, रूढ़िवादी समाज के बीच काम करना और इस प्रकार से साहसपूर्ण कदम उठाना, वे स्वामी जी उठाते और जीवन भर अपने आप को टीचर कहा। और सबसे बड़ा योगदान मैं कहता हूं कि उन्होंने सहस्त्रों टीचर दिए हैं देश को, सहस्त्रों, जो त्याग और तपश्चर्या का जीवन जीते हुए ज्ञान मार्ग के माध्यम से भारतीय महान सांस्कृतिक विरासत के साथ जन जन को, मन मन को जोड़ने का प्रयास करते रहे। विश्व में भी भारत की आध्यात्मिक पहचान पहुंचाने में चिन्मय मिशन ने बहुत बड़ी भूमिका अदा की है। और भारत के ऐसे जो महत्वपूर्ण संगठन है, जिसमें चिन्मय मिशन एक है, जिसने विश्व में भारत की आध्यात्मिक पहचान पहुंचाने में बहुत बड़ी भूमिका अदा की है। हमारे लिए गर्व का विषय है कि पूज्य स्वामी जी के शताब्दी समारोह का आरंभ और इस सिक्के के साथ हो रहा है। सामान्य मानवी का मोह सिक्के में ज़्यादा होता है, तो उस सामान्य व्यक्ति के मोह को लेकर के चिन्मयानंद जी को पहुंचाने का भी एक प्रयास शुरू होगा। तो मैं पूज्य स्वामी जी का बहुत बहुत आभारी हूँ, आप सबका भी बहुत स्वागत करता हूँ।